मैं हूँ आपके साथ पालवी सेंग, उत्रप्रदेश वुलिटर में सुवागत है आपका, खबरों की शुरुवायत करेंगे बुलंच शेहर से, जहां दिली में हुए हत्या कार्ण की गूंज, अब बुलंच शेहर तक सुनाई दी है इसे के चलते ही साक्षी को निया दलाने के लिए भीमवाहिनी के विरोध दर्च करना सामने आया है, जहां पर भीमवाहिनी के कार्यकरताओं ने हत्या रोपी साहिल को फांसी देने की मांग उठाई है वीमवाहनी के कारेकरताओं ने मलका पार्क में जाका विरोध प्रदर्शन किया है और कहा गया अक्टि पेड़ता को न्याय के लिए एक महीने में ही कोच के अंदर फैसला होना चाहिए साथी पचास लाख रुपए मुआफजा देने की भी मांग की गई चाकू है उसके बाद बच्ची मर गई है तब उसे वित्मना नहीं हो कि बच्ची खतम हो गई पास में पढ़े पत्थर को आठ भार उसने बच्ची को उपर पत्थर मारा है आज उस हत्यारे को हम फांसी के सद्धा दिलाने के लिए अपना प्रदसन कर रहे हैं और वह त्यार के लोगों को 50 लाग रुपे दिये जाए और इस मुकदमे को एक महाए में पूरा निर्णित किया जाए उसे फांसी के सद्धा दी जाए दिली के अंदर साक्षी एक दलीत लिड़की थी अब बढ़ेंगे अगली ख़बर की ओर बुलंड शहर में अंतराजरिये वाहन चोर गिरों के तीन शाते रपराध्यों को गिरुफतार कर लिया गया है वाहन चोरों की निशान देही पर चोरी की 14 बाइके भी बरामत की गई आप कोई बता दें कि आचोर प्रसिक्षन के इंदर की बंद इमारत से ये चारों जो मोटर साइकले हैं वो बरामत की गई हैं और साथ ही बाकी स्कूटी और बाइकों को भी निशान देही पर बरामत कर लिया गया है तो वह गिरफतार वाहन चोर योगेश पर 21 मामने दर्ज हैं जिसाज़ित पर 9 और करन कुमार पर 14 मुकदमें पहले से ही दर्ज बताय जा रहे हैं ये गिरो दिल्ली और दूसरे प्रदेशों में चोरी की बाइक और स्कूटी जो बेचा करते थे ये लगातार इस पर काम करें थे इन्हें एक बुट्विट से सूचना मिली थी जिसके निशान देही पर इन्हें तीन बाई के बरामत की जब उन लोगों को हिरासत में ले आ गया उसमें मेन अभ्युकता योगेश योगेश पलाला जो पहले भी चोरी के अपराद में जेल जा चुका है नई मंडी चौकी से ही पिछले साल तो इसने फिर अपने दो अन्य साथियों का नाम बताया जिनका नाम है साजेद और भाटी और करन कुमार इन लोगों पर पहले मुगत में रहे हैं और ये भी जेल जा चुके हैं तो फिर इन तीनों की निशान देही पर वि काज़ेबाद में जीटिये की द्वारा लगातार कारवाई इज़ारी है और इस बीच आपको ये बता दे के लगाता है जीटिये की कारवाई से अब खौफ का अलम देखने को मिल रहा है अवेद रूप से बसाई जा रही कॉलोनियों को आदवस्ती करण हो रहा है और उसक और रुख करेंगे हापुड का जहां पुलिस ने अपरात की रोगधाम के लिए अभ्यान चला दिया है और इस अभ्यान के तहट थाना सिंभावली पुलिस ने रोड़ वेस बस से डीजल चोरी करने वाले अभ्यूक्त को गुरुफतार कर लिया उसके कबजे से 30 लिटर ड डीजल चोरी करने के उपकरण और घटना में इस्तमाल की जाने वाली गाड़ी भी बरामत कर लिए गई है भारती जुनता पार्टी की केंटर में नौ साल पूरे होने पर भारती जुनता पार्टी के वरिष्टिक नेताओं की तरव से 30 मई से 20 जुन तक के लिए 9 साल बेमिसाल की तरच पर जुनता के बीच जाकर उपलबधियों को बताने के लिए कारेकरताओं को प्रेरित किया जा रहा है इसी के मद्दे नजर आज ज्वार्खंट के पूर मुख्य मंत्री रगवर्दास ने सदर सांसाद रवी किशिन के साथ मिलकर संहितुर्प से सरकेट हाउस में स्थेद NXC भवन में प्रेसवारता की इस प्रेसवारता के दौरान उन्होंने प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी द्वारा किये गए कारियों की सराहना भी कर दी है साथ ही ये बताया गया है कि जुन्ता के बीच कारेकरताओं जाकर 9 साल की अपनी उपलबधियों को गिनाएंगे साथ ही साथ आपको बताते चले कि आगामी 2024 के चुनाव में एक बार फिर से भारती जुन्ता पार्टी को केंदर में सरकार बनाने के लिए प्रेरित किया जाएगा आए जानते हैं क्या कुछ कहा गया इस प्रेसवारता के दौरान नौ वर्स के सेवा सूसासन और गरीब कल्यान इन नौ वर्स के भारत के बदलाओ के स्वर्निम काल के बरस आज भारत हर परच्छित्र में एक नए भारत एक आत्म निर्वर भारत की ओर बढ़ रहे है इन नौ वर्स में हमारे देश के आधरनिये परदान मंतरी मोधी जी गरीबों के परती जो नोंने दोजार चौदा में पार्लियमेंट को परनाम करते हुए उनोंने देश की जनता को अस्थवस्थ किये थे कि हमारी सरकार गरीबों के परती समर्पित सरकार 2014 के पहले का भारत हम सब जानते हैं ना इंस्वा सक्षर था ना रोजगार था ना रेल की विवस्था थी ना एरप्लेन की विवस्था थी ना ठीक से एरपोर्ट से ना जीवन था ना सम्मान था चुकि मैं विदेशों में भी फिल्मों की शूटिंग करता रहा तो मुझे पता है कि किस तरह से भारती लोगों को देखा जाता था 2014 के पहले और मैंने खुद भी जेला और उसके बाद वो सम्मान जब वो 140 से शुरू हुआ जो हमारे घर की मा बहन बेटियों की इज़त घर जिसको कहते हैं वहां से शुरू हुआ तो पता चला कि ऐसी सोच के प्रधान मंत्री भी आते हैं जो गाओं देहाद के बारे में सोचे जो हमारी बहन बेटियों के बारे में सोचे फिर उनको लगा कि गरीबों को मकान, ये सब जोकरी जुगी में क्यों रहते हैं। उन्होंने मकान की वहस्ता शुरू की फिर उनको लगा कि अब किसानों को कैसे मजबूत किया जाए कि किसान आत्मात्या करते तो उन्होंने किसान निधी शुरू की प्रिद्धा महिलाओं के लिए बच्चों के लिए बेटी बचाओ बेटी बढ़ाओ उन्होंने इतने मोमेंट शुरू कर दिये इस देश मा तो इसके बाद ये देश को देखने का नजरिया बदल गया और अब बढ़ेंगे अगली खबर की ओर खबर मुरादाबाद से है जो आँ शिफसेना की कारे करताओं ने जिलादिकारी मुरादाबाद से मुलाकाद कर स्मार्ट सिटी के नाम पर वैपारियों का उत्पीडन करने का रोप लगाया है शिफसेना की ने यहाँ पर साफ चेताबनी दी है कि अगर वैपारियों का उत्पीडन नहीं रुका और स्मार्ट सिटी के नाम पर जो सटके तोड़ी गई है गर नाले जो तोड़े गए हैं उनको जल से जल अगर सही नहीं किया गया तो शिफसेना अंशिक रूप से कारे क को बंद करवा देगी शिफसेना के नेता विरेंद अरोड़ा का भी आरोप है कि जब सरकार आई तो उन्हें लगा कि यह उनकी और वैपारियों की सरकार है लेकिन अधिकारियों के नाम पर यहां पर काम करने के तरीके से यह लग रहा है कि यह सरकार वैपारियों की लेकिन आज इस्तिती यह है कि आप इस्टेशन इंपीरियल से लेकर के और बुद्वयार की इस्तिती यह हुई है कि अवाम निकल नहीं सकते हैं लेकिन निकल लएकर अंदर नाले कि यह मट्टी है यह खुदाई है उसका काम किसी भी तरह है अपूर पड़ा हुआ आने वाले समय में बारिश आने वाली है बेस्मेंटों से लेकर वैपारी की ख़ग जाएगा चड़ने की जगे नहीं है वैपारी उस्तुरा इस सरकार में व्याले उसलिए बार अग्रय करें अगर इसमें इस तरह काम नहीं हुआ तो शिवस्याना इसमें बंद भी कराएगी मुख्यमंत्री योगिया दितनात नहीं सुमवार कि सुबह ही गोरकनात मंदिर में 600 लोगों से मुलाकात कर उनके समस्यां सुनी है सबी को आश्वस किया गया कि सबगी समस्याओं का निस्तारण करना उनकी सरकार की प्रतिबद्धा है और मुक्यमंत्री ने लोगों की समस्याओं से सब्मंद्ध प्रातना पत्र लेकर उसे अधिकारियों को दिया है साथी अधिकार्यों को निर्देशित किया गया और अस्तागत किया गया कि समय बद गुणवर्तापूर्व और संतुष्ट्री पारा करनिस्तारंड सुनशित किया जाए और मुरादबाद में बिलारी CSC के डॉक्टरों की लापरवाही से मरीज की मौत का आरोप लगाये गया है दरसल मरीज प्रवेंद्र सिंग को एक दिन पहले ही सांस लेने में कुछ दिकत हुई इसके बाद CSC विलारी में एमर्जनसी वाट में उसे बढ़ती कराया गया गंबीर हरत के चलते मरीज का इलाज महाँ पर हुआ और परिजनों ने भी आरोप लगा दिया है कि डॉक्टर समय पर नहीं पहुँचे और CSC विलारी के वाट बॉई ने मरीज का इलाज किया परिजनों के ये भी आरोप है कि मरीज का इलाज करने बाला कोई प्रोफेशनल डॉक्टर ना हो करके महां का एक वाट बॉई था और सूचना मिलते ही मौके पर पहुची पुलिस ने इस पूरे प्रकरन पर चार्च शुरू कर दी है प्रक्राइब लॉग मिलाए यहां लाने के बाद में हमने को दिनको बने हातों सो खार रहा है वहां सब अपने हाथ तां दर ले लाने कि लिटाया कोई डॉक्तर साथ बुला लो एक बार बाद आद और शूट उन्से नेट नहीं आप अन्डर नियागा थी तुनाट नहीं राइबरेली में विश्व परेवरेंट दिवस पर आज कलेक्टरेट पर इसर में जिले की प्रभारी मंत्री प्रतिबाशुकला और जिलादिकारी माला श्रिवास्तब ने औशुद दिवाचिका में लॉंग इलाइची कपूर अजवाइन के औशुदिये पौथे लगाए और शद्धी वाचिका में और शद्धी युक्त पेड़ लगाते समय जिलाप्रश्यासिन के सभी अधिकारी व्रक्षारूपट कारिकरम में सम्मिलित होए इसे मनोसकी जीवन में भी हमेशा निश्फक्षभाव होना चाहिए जिससे सभी को रहत और च्छाया मिल सके हैं यह आउसाज वाटका बनाई है और इसमें सब आउसाजियों के पेंड लगाएगा है इलाची है अजवाइन है और सारे बच्छों को लगाया और भी अच्छे अच्छे लगाए जाएंगे अभी अबुलन शेर में अंतरा जिये वाहन चोर गिरों के तीन शातिर प्राधियों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है उनकी निशान दही पर 14 बाई के बरामत कर ली गई है और फिलाल पुलिस ने फखड़े गए चोरों पर विदिक कारवाई करते हुए उन्हें जेल भीज दिया है कि हम लगों के टीम्स लगातार जो बाई के चोरी हो जाती हुन पर काम कर रहे थी इसी के अंतरकत कोटवाली देहात की जो तीन है तो इसने फिर अपने दो अन्य साथियों का नाम बताया जिनका नाम है साजेद और भाटी और करन कुमार इन लोगों पर पहले मुकद में रहे हैं और ये भी जेल जा चुके हैं तो फिर इन तीनों की निशान देही पे विभिन अफरादों में जो इन्होंने सिकंद्राब से खानपुर से हर्याना से दिल्ली से बाइक्स चुराई थी उन सबको बरामत किया गया है टोटल 13 बाइक्स हैं और एक स्कूर्टी बरामत हुई है हम लोगों के टीम्स लगा और हापड में पुलिस ने मुबाइल लूट और चुनोती करने वाले गिरों का परदाफाश करते हुए गिरों के तीन शातिर सदस्यों को गिरुफतार कर लिया है इनके कबजे से लूट और चुनोती किये गए 26 मुबाइल फोन नगदी और घटना में इस्तेमाल की गई मोटर साइकल बरामत कर ली गई है गिरुफतार अभियुक्तों को वो बताया जा रहा है कि शातिर किस्म के वो अपराधी हैं जिनके द्वारा फोन पर बात करते समय रागेरों से उनके मुबाइल फोन छीन लिये जाते थे और उसके दो साथी हैं मुदसिर पुत्र यामीन लिसाडी गेट मेरट के और फरदीन पुत्र फयूम ये गढ़ मोक्तेसवर हापुड का है इन तीनों को गिरफतार किया है दोताइन अहर पुल के पास से और हमें इनका पराधी की तिहास जब जाचा तो हमें मेरट इन दोनों घटनाओं में लूटे गए दो मोबाइल हमें परामद हुए और साथी हमें 24 और यानि कुल 26 मोबाइल परामद हुए है राजपूरे देश में वेश्व परेवरेंट दिवस के अफसर पर पौधर ओपन किया रहा है साथी साथ लोगों को जागरूप भी किया ज सब्सक्ति का उठोन गया है इस दूराँ लोगों को परेवरेंट संडक्षिन की शप्र दिलाए गई है और जगा-जगा पौधर उपन कर लोगों को पौधर उपन के लिए प्रेरित किया गया इसऑ के चलते अकबारपोर हुए बाराstill होगाउं में नैशनल हाइवे प्रस परंडिवस के उफ्लक्स में हमारे मुठ्यालय के निर्देशा है से निसमें चैनल केलिए इसमें यहां पर हमने बिर्ट्राइब किया को जागरूप किया परियावन के विशे में और का और को इकाई के नंदर इस वर्ज हमारा साथ हजार से ज्यादा बृस्फ लगाने का लक मुरादबाद से है जोहां जिलादिकारी का रियाले पर आज अकिल भारती अधिवक्ता महासभा मुरादबाद मंजल के अधिवक्ताओं ने प्रोदर्शन किया है जिलादिकारी को इस बीच ग्यापन सौपा गया और साती अधिवक्ताओं के लिए 10 लाख रुपए का हेल्थ इंच्वारंस प्रीमास सरकार से देने की मांग के गई है अधिवक्ताओं का एक प्रतिनी मंडल महान की जिलादिकारी महादे से मिला और इस संबंद में बार कॉंसिल आफ इंडिया ने एक पिरसाओ बना कर भारत सरकार को भेजा है कि पूरे संपूर भारत के अंदर जितन कि अधिवक्ताओं को दस लाग रुपे तक का हेल्थ इंसुरेंस का लाब मिल सके माननी प्रदान मंतरी महादे को यह गयापन दिया है ताकि वह स्वास्त मंतराले भारत सरकार पहुंचे और जो यूजना है यता शिर्क प्रावरम हो सके अधिवक्ताओं को एक प्रतिनी मं कि मुरादबाद में सरकारी राशन के कट्टे पट्टी करते हुए विडियो सोचल मीडिया पर वारल हो गया है बताय जा रहा है कि मुरादबाद के तैसील बिलारी महला शांतिपुरम से इमामलत सामने आया है इसमें साफ देगा जा सकता है क्योंकि सरीके से बंद मकान के अंदर सरकारी राशन का कारोबाद चल रहा है यहां देख सकते हैं कि कई लोग यहां पर खड़े हैं और यह एक बंद मकान है जुसके अंदर यह काला बाजारी चल रही है और बंद मकान के अंदर सरकारी राशन का यह कारोबाद है जो कि यह कुछ नुमाइंदे चला रहे हैं यहां पर सरकार की यूजनाव और मंशा पर अधिकारी और जिम्मेदार अधिकारी का सौर पर पलीता लगाते हुए देखे चा रहे हैं यह कट्टा आप देख सकते हैं वीडियो में के लिए बन चुका है यहां बन पड़े मकान के अंदर सरकारी राशन का किस तरीके से बंदर बांट हो रहा है वो इस वीडियो के जरीम आपको दिखा रहे हैं पर अधिक जानकारी के लिए दानविर सिंग हमारे मुरादबाद से जुड़ गए हैं उनसे जानेंगे दानवीर कपका यह वीडियो बता जा रहा है और क्या कुछ ज़्यादा अपडेट और जानकारी आपके पास है इस वीडियो को लेका अधिक में आपको बताते हैं मामला बड़ा बलारी से सामने आया मुरादबाद के बलारी तैसी कि नजडीक में ही मामला सांति प्रम पहले के बता जा रहा है इसमें रातन की काला बजारी तेजी से हो रही है दिखी आप मशकूर की तक्दिरों पर साफ नजर आ रहा है एक अधिकारी से अधिकारी से अधिकारी से संग्या नहीं है दानवीर क्या किसी के गिरफ्तारी अब तक हो पाई है इस पूरे प्रक्रण को लेकर जी तो मकान मालिक का नाम रिंपू बताया रहा है जिस मकान का यह मामला है और जिस मकान में यह तस्वीर है वारल हुई है दानवीर मकान मालिक का क्या कहना है क्या उसे बनक नहीं थे कि उसे के घर में किस तरीके से यहाँ पर सरकारी राशन का इस तरह से कारोबार हो रहा है देखे जिरू कि बिल्कुल मैं कोता है मकान मालिक के मरी बात हुई थी मकान मालिक ने अपनी पाक क्या मेरे पे ना बोलका मतला अपनी वास तो गोप नहीं रखा गया कि इस वक्त मिला है जब आप पर पहुंचे हैं मकान माप्योरा कि आगया है तो कितना राशन माप था कि अब बात हुई है उन्होंने भी जांची बात कही है लेकिन अभी इसका हाथ है इसके लिए एक्राम करते से खिया भी कुछ पी शिकास में नहीं आया है जो लोग इस वीडियो में नजर आ रहे हैं ये इस वक्त कहां पर हैं इन से किसी तरह की पूछता जब तक हुई है देखिए मैं अभी थोड़ दर पहले मकान की तरफ गया था तो में मालिक से दोवारा जांची लेने गया था दिको कोई है नहीं तो इस मकान का भी पास लगवा नजर आया था रहे हैं अड़ दसे दोटी मैला थीवा दूब एस तो में मैलाओ ने खुछ कहा था था कि हमारा मकान में हमसे बात की तो मेरा था आए ज़ग ने ये कह था कोई हमसे काम कराता आई यह वास्ने बिलकुल शही है कि हुषिboys रात्ती होता है तो दान्वी जो मकान मालिक है उसके तरफ से किरायदारक लेकर क्या कहा जा रहा है जो लोग यहां पर यह राशन का बटा करते हुए नजर आ रहे हैं यह वहाँ पर कौन लोग रह रहे थे और कितने लोग महाँ पर थे कि उसके मानलक की दुपान है यह पार्टना का लिए सफ नोग जो रहे उसके पार इंहें। नोकर है उस वीडियो में दिखाई द रहा हैं उसके जानतारी शाहें थाहिंना का जिए लुट गरी हैं BENEKT कि अभी तक कोई कारवाई इस मामले का लिगा रतुर समयान नहीं दिया क्या है दानवीर बहुत-बहुत धन्यवाद इस जानकारी के लिए दर्शगों के एक बार फिर से यह वीडियो हम दिखा दे यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सरकारी राशन है, कट्टा यह वीडियो में साफ दिख रहा है नब 15 कट्टे यह बताया जा रहे हैं मे patio सीचाel को संग्ञान में लेकर कारवाई जारी है लेकिन अब तक कोई ग्रफ्तार ही नहीं हो सके है और इसी कबर के साथ ही अत्रप्रदेश बुलेटर में फिलाल के लिए इतना ही खबरों का सिलसरा जा रही है देखते रहे आरे न्यूस